अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Friends, आज थोड़ा सा काम देख लीजिए इस वीडियो में और हम एक प्लांट की कटिंग भी ग्रो करेंगे जो कि बहुत खूबसूरत है। और जो मैं काम कर रही थी वो मैं यहाँ क्लीनिंग कर रही थी। क्या होता है ना कि पौधे खुद कहते हैं कि मेरी फ़िक्र मत कीजिए, मैं आपको खाद बनाकर ख़ुद दूँगा और थोड़े थोड़े दिन में ये हमें खाद का मटेरियल देते रहते हैं। मतलब कि कि मिट्टी, डीकम्पोज हुए पत्ते, लीफ मोल्ड सब कुछ पौधे ही देते हैं हमें। तो मैंने सारे प्लांटर्स को इधर उधर उतार उतार के, उतार उतार के उनके पीछे से पूरी मिट्टी निकाली, पत्ते निकाले और उनको एक जगह इकट्ठा किया। तो क्लीनिंग हो गई, फिर मैं इसमें वॉशिंग कर दूंगी और इस जगह की धुलाई कर दूंगी। तो चलिए देख लीजिए ये काला सोना जिसके ज़रिए गार्डनिंग चल रही है। मतलब ये कि खाद नहीं खरीदनी पड़ती और मिट्टी भी कम इस्तेमाल होती है, वज़न भी टेरेस गार्डन में गमलों का हल्का ही रहता है। तो बस बहुत फ़ायदे हैं इस कचरे के। तो निकल आता है तो कम से कम दो चार प्लांटर्स तो भर जाते ही हैं। अब जिस प्लांट की हम कटिंग ग्रो करेंगे तो मैं इसकी देखिए सफाई कर रही थी, पत्ते सूख रहे हैं ना आजकल, मैंने सोचा कि चलिए कटिंग भी ग्रो कर ही लेते हैं। तो ये है क्रोटन प्लांट जिसको पत्तियों की खूबसूरती की वजह से ग्रो किया जाता है। ज़मीन पर लगी क्रोटन प्लांट की तो कोई केयर नहीं करनी पड़ती, पॉट में लगे होते हैं तो थोड़ी सी केयर करनी होती है। जैसे कि इसमें फ्लावरिंग हो रही है, जैसे कि कोलियस में फ्लावरिंग होती है पर फ्लावरिंग की ज़रूरत पड़ती नहीं तो उनको प्रून कर देना होता है। मैं सूखे पत्ते हटा रही थी, सोच रही थी कि इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर देते हैं। बहुत छोटा गमला हो और बड़ा प्लांट तो अच्छा नहीं होता क्रोटन के लिए, बस छोटे ही पॉट में क्रोटन खुश रहते हैं। इस वजह से मैं इसकी प्रूनिंग कर कर के इसको छोटा करती रहती हूँ। स्प्रिंग सीज़न में बहुत अच्छा टाइम होता है इसको ग्रो करने का और इसका ग्रोइंग टाइम समर सीज़न भी है। तो इसकी खूबसूरती पाने के लिए समर की शुरुआत से पहले तैयार कर लेना चाहिए प्लांट को और खाद भी दे देना चाहिए। तो देखिए मैंने ये कटिंग ली और इसको हम लगाएंगे इस कंटेनर में। और इस कटिंग को लगाने के लिए आधा लीजिए आप रिवर सैंड, कोई भी बालू या मोर, और आधी मिट्टी। और फिर इसमें एक आप काम कीजिए कि ये जो एलोवेरा है ना, इसके पत्ते के साथ ही हमें इसको ग्रो करना है। तो इस तरीके से मैंने इसके अंदर छोड़ दी। एलोवेरा का जेल नहीं यूज़ कर रहे हैं और हम ऐसे ही लगा रहे हैं। गर्मी है ना तो थोड़ा सा ये मॉइस्चर मेंटेन करे रहेगा।
और दूसरी भी कटिंग हमने यहाँ जो ली है उसमें भी एलोवेरा के एक टुकड़े के साथ हम इसको लगा देते हैं। एलोवेरा फंगिसाइड भी होता है, साथ में फर्टिलाइज़र भी होता है। तो एक और कटिंग ली। जब भी आप क्रोटन की कटिंग्स लगाएं तो ज़्यादा लगाएं, पाँच छः इंच की कटिंग्स लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और साथ में आप क्या कीजिए कि इसको पत्ते से भी ग्रो किया जा सकता है, पर कटिंग से ज़्यादा आसान होता है। एक बड़ा पौधा जल्दी तैयार होता है। तो ये दोनों कटिंग मैंने मिट्टी के अंदर दबा दी है और मिट्टी मैंने साइड से डाल दी, काफ़ी अच्छे से दबा दिया, हिले ना कटिंग थोड़ी भी। उसके बाद वाटरिंग अच्छे से कर देना, ड्रेनेज होल से पानी निकल जाना चाहिए। और फिर इसको आपको रखना होगा ऐसी जगह पर जहाँ बहुत तेज़ सनलाइट ना पड़ती हो और बिल्कुल छन छन कर थोड़ी सी मॉर्निंग की धूप मिल जाए, बस वही अच्छा है, वरना सेमी शेड में रख दीजिए। और एक आध हफ्ते के बाद शायद इसमें थोड़ी थोड़ी रूट्स वगैरह आ जाएंगी और ऐसी जगह हम चुन लेंगे। पानी हमें शुरू में इसलिए ज़्यादा दे देना चाहिए ताकि जल्दी जल्दी वाटरिंग ना करना पड़े और मिट्टी गीली रहे और ड्रेनेज होल से एक्स्ट्रा पानी निकल भी जाए। बहुत गीली मिट्टी इसको पसंद नहीं होती, पर मॉइस्चर बेहद पसंद होता है। तो मैंने ये जगह चुनी और इस जगह पर छिपा कर रख दिया। पौधों के आसपास क्रोटन को रहना बहुत अच्छा लगता है, चाहे बड़ा प्लांट हो चाहे छोटा प्लांट हो, अकेले वो जल्दी सर्वाइव नहीं करता है। तो बस क्लस्टर्स में रखिए। और इस वीडियो पर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।